प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। पानीपत में सेवारत हरियाणा पुलिस के singham कहलाने वाले एक हवलदार की कहानी पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रही है। मैं पानीपत में था, लोगों से मिलकर हेड कांस्टेबल की कार्यप्रणाली को लेकर फीडबैक भी लिया और मीडिया से मिले singham नाम की हकीकत भी समझी। हेड कांस्टेबल आशीष उर्फ singham को दो दिन पूर्व टर्मिनेट किया जा चुका है, मगर उसकी कहानी अभी भी सुर्खियां बटोर रही है। इस बारे में लोगों के अलग-अलग दृष्टिकोण हैं। सबने अपने-अपने नज़रिए से singham को देखा है, परखा है, मगर गुस्ताखी माफ से जुड़े कई समाचार पत्रों के पूर्व वरिष्ठ संवाददाता पवन कुमार बंसल की बात काफ़ी दमदार नज़र आती है। आज लोगों के मन में यह सवाल है कि आखिर कहाँ चूक कर गए पानीपत के singham। पवन बंसल इसका जवाब यह कहकर देते हैं कि हेड कांस्टेबल लक्ष्मण रेखा पार नहीं करते तो टर्मिनेट नहीं होते। आइए पवन बंसल के शब्दों में ही जानते हैं उनका दृष्टिकोण। बंसल का कहना है कि मीडिया में छपास के रोग ने ही एक अच्छे भले पुलिसकर्मी की बलि ली है। उनका कहना है कि ट्रैफिक रूल्स सख्ती से लागू करने वाले और अपनी ड्यूटी सही ढंग से करने वाले पानीपत के हेड कांस्टेबल आशीष उर्फ singham को छपास रोग ले बैठा। पानीपत के पुलिस अधीक्षक शशांक कुमार सावन ने उन्हें संविधान की धारा तीन सौ ग्यारह दो बी के तहत बर्खास्त कर दिया और उन पर अनुशासनहीनता, अपने कामों में ड्यूटी में रहते सरकार के खिलाफ लोगों में रोष पैदा करने और अधिकारियों की अवज्ञा करने जैसे आरोप लगे हैं। असल में यह लक्ष्मण रेखा के उल्लंघन के चलते हुआ। आशीष अपनी ट्रैफिक ड्यूटी बड़ी मुस्तैदी से निभा रहे थे, लेकिन वह अपनी सीमा का उल्लंघन कर गए। ट्रैफिक नाके पर रिश्वत लेते एक पुलिसकर्मी का वीडियो बनाकर उससे उलझ गए और यहीं पर मार खा गए। मगर अपनी ड्यूटी तक ही सीमित रहते तो यह नौबत नहीं आती। सोशल मीडिया पर पोस्ट डालने और सुर्खियों में बने रहने का उन्हें चस्का लग गया था। टर्मिनेट करने की कार्रवाई पुलिस अधीक्षक शशांक कुमार ने की है, इसलिए यह भी नहीं कहा जा सकता कि उन्होंने किसी दबाव में ऐसा किया है। बंसल पानीपत में थानेदार रहे बलराज का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि काश singham ने भी बलराज से कोई सीख ली होती तो यह दिन देखना नहीं पड़ता। उन्होंने बलराज के बारे में विस्तार से जानकारी भी दी। बंसल का कहना है कि पानीपत के ही थानेदार रहे बलराज भी अपनी नौकरी ईमानदारी और बिना दबाव के करने के लिए जाने जाते रहे हैं, लेकिन कभी बयानबाजी नहीं करते। यहाँ तक कि उन्होंने तब भी बयानबाजी नहीं की जब गृह मंत्री अनिल विज के दरबार में रिश्वत लेने की झूठी शिकायत पर उन्हें पिछले दिनों सस्पेंड कर दिया गया था। शांत रहे और अपनी बात सलीके से मंत्री के सामने रखी और आला अफसरों को भी विश्वास में लिया। नतीजा, वह बाइज्जत बहाल हुए और झूठी शिकायत करने वाले के खिलाफ भी एक्शन लिया जा रहा है। आशीष भी अगर शांत रहकर बलराज की तरह अपनी ड्यूटी करते तो बहुत से लोगों को न्याय दिला सकते थे और उन्हें टर्मिनेट भी नहीं होना पड़ता। इस कहानी से, singham की कहानी से, singham की इस कार्रवाई से हमें ये सबक लेना चाहिए कि सरकारी सेवा में कभी भी लक्ष्मण रेखा नहीं लांघनी चाहिए।